हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? चलिए एक बार फिर से चेक करते हैं कि आज हमारे क्वेश्चंस कितने सही निकलते हैं। तो दोस्तों आज का ये जो GK GS का मैंने QUESTION PAPER बनाया है आपके लिए, ये पूरा उसी तरीके से है जैसा कि हमारे एग्जामों में पूछा जाता है। यानी कि आपके हिस्ट्री के भी क्वेश्चन हैं, थोड़े से साइंस के भी हैं दो तीन, और आपके भूगोल के भी हैं यानी कि ज्योग्राफी के भी हैं, तीन चार क्वेश्चन मैथ के भी हैं। तो कुल, कुल मिला के मैंने आज आपका ठीक उसी तरीके से QUESTION PAPER बनाने की कोशिश की है। चलिए दोस्तों, तो फिर शुरुआत करते हैं अपने पहले नंबर क्वेश्चन से। देखिए, <clears throat> Chandragupta Maurya की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका श्रवणबेलगोला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पालवंशी राजा किस धर्म को मानते थे? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका बौद्ध। जो पालवंशी राजा थे वो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, बलबन का वास्तविक नाम क्या था? तो दोस्तों बलबन का नाम था बाहुद्दीन, यानी कि आंसर नंबर सी। ठीक, <clears throat> next question देखते हैं, सिकंदर के पिता का नाम। सिकंदर के पिता का नाम था फिलिप और ये मकदूनिया के शासक थे। ठीक है, और जो सिकंदर था, सिकंदर का जन्म तो आपको पता ही होगा तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फकीर आंदोलन से प्रभावित क्षेत्र था। तो दोस्तों इसका आंसर है आपका बंगाल। ठीक, बंगाल जो था वो फकीर आंदोलन से आपका प्रभावित क्षेत्र था। और आपको मैं यहाँ बता दूं कि मजनू शाह एवं चिराग अली ये जो थे यही इसके नेता थे, ठीक, फकीर आंदोलन के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका D number, Mahatma Gandhi. Next question देखते हैं, question number seven, India wins freedom के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका अबुल कलाम आजाद, यानी कि ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, किस घटना के बाद असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया गया था? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका चौरी चौरा कांड। ठीक है, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को यह हुआ था गोरखपुर जिले में। ठीक, इस घटना के बाद महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, खुरपाताल झील कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका उत्तराखंड, यानी कि ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम, चाय की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी होती है, तो दोस्तों इसका आंसर है आपका सी, लेटेराइट मिट्टी, लेटेराइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कृष्ण क्रांति संबंधित है, तो दोस्तों इसका आंसर है आपको बायोडीजल उत्पादन के लिए इसका संबंध है, ठीक है, कृष्ण क्रांति का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12, कागज का पहला सफल कारखाना अठारह सौ उन्यासी में कहाँ लगाया गया था? ठीक है, तो दोस्तों ये आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि सफल और पहला कारखाना, ठीक, तो इसका आंसर है आपका लखनऊ। जबकि मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि अगर क्वेश्चन दूसरी तरीके से आता है कि भारत का पहला कारखाना, ठीक, तो उसका आंसर है आपका 1716 मद्रास, ठीक है, परंतु वो असफल हो गया था, लेकिन सफल कारखाने की बात आएगी तो फिर इसका आंसर लखनऊ होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13, हम्म, 2011 की जनगणना में उत्तर प्रदेश के किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम थी? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका गौतम बुद्ध नगर, ठीक है, और यहाँ की जो साक्षरता दर थी वो थी 80.1%, ठीक, जबकि न्यूनतम साक्षरता दर की यदि हम बात करेंगे तो उसका आंसर होगा श्रीवस्ती, ठीक, 46.7% वहाँ की जनगणना जब हुई थी तब साक्षरता दर निकली थी, ठीक, तो यानी कि उच्चतम की बात करेंगे तो गौतम बुद्ध नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये आपके साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है। लाल स्याही बनाई जाती है, तो दोस्तों इसका आंसर है डी नंबर इओसिन, ठीक है, इओसिन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका 15 नंबर। देखिए प्लस और डिवाइड और 2 और 5 को आपस में बदलते हुए इस क्वेश्चन को हल करना है, ठीक है। तो आप इसको बहुत गौर से देख लीजिए और इसको थोड़ा सा समझिए कि क्या करना है आपको, आपस में बदलना है, ठीक। तो आप इसको जल्दी से देखिए, आप यहाँ पे इसको पॉज कर लीजिए और फिर इसको हल करिए जब तक मैं आपको अब इसका आंसर बता रहा हूँ, ठीक। देखिए दोस्तों यहाँ पे बोला गया है कि प्लस को डिवाइड, यानी कि इस जगह पे 8 की जगह पे आपको डिवाइड करना है और 5 की जगह 2 करना है और 2 की जगह 5 करना है, और इसके बाद इस सवाल को आपको हल करना है। देखिए कैसे, मैं आपको अभी करके बताता हूँ। देखिए एट, एट के बाद फिर आ रहा है आपका डिवाइड 4, फिर आ रहा है इंटू गुणे, फिर आ रहा है 5 की जगह क्या करना है 2, और 2 की जगह क्या करना है 5 माइनस थ्री। अब आप जब इसको हल करेंगे तो देखिए फोर टू ज़ा एट, यानी कि टू इंटू टू, और यहाँ पे 5 है और इसमें से 3 गया यानी कि 2 प्लस 2, तो क्या होगा दो दूनी चार और दो छः, इसलिए इसका आंसर हो गया 6, ठीक है, 6। अब देखिए, अब मैं इसको हटाता हूँ और अब आप देखिए इसका आंसर आपका हो गया सिक्स नंबर। ठीक है, समझ में आ गया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बीज परीक्षण मूलतः किया जाता है शुद्धता के लिए, जमाव के लिए या नमी की मात्रा हेतु। तो दोस्तों इसका आंसर है उपरोक्त सभी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। भारतीय संविधान में भारतीय संविधान में समानता का अधिकार 5 अनुच्छेदों द्वारा स्वीकृत है और वो आपके कौन से हैं, इसमें आपको आंसर बताना है। तो इसका आंसर है आपका बी नंबर, यानी कि अनुच्छेद 18 से ले चौदह से लेकर 18 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, किस सिद्धांत पर जेट इंजन काम करता है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका नंबर 1, रैखिक संवेग संरक्षण, यानी कि ए नंबर। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, यदि किसी संख्या के 3/8 तथा 2/7 का योग 370 हो तो वह संख्या क्या होगी? ठीक है, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको हल कर सकते हैं। देखिए फिर समझिए, किसी संख्या का, यानी कि हम मान लेंगे वो संख्या है आपकी x, तो x का 3/8 और x का 2/7 बराबर 370, ठीक, और फिर इसका हम लोग हल कर लेंगे। चलिए इसको मैं आपको हल करके दिखाता हूँ, थोड़ी जगह थोड़ी कम है लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ। देखिए किसी संख्या, यानी कि हमने मान लिया वह संख्या हो गई आपकी x, ठीक, वह संख्या होगी x, तो x का 3/7, तो x का 3/8 प्लस 2x अपॉन सेवन, ठीक, ये आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। शिट, तो अब आपको क्या करना है, इसका लासा जैसे हम लोग लेते हैं ये लेंगे, और जब हम लासा ले लेंगे तब आ जाएगा नीचे की तरफ 56, उसी के आगे आप एक पेपर नोट कर लीजिएगा और फिर उसके आगे देखिएगा, ठीक है। अब देखिएगा ऊपर था थ्री एक्स, यानी कि वहां जाएगा twenty one x, three into seven, ठीक है, ट्वेंटी वन एक्स प्लस आ जाएगा आपका सिक्सटीन एक्स। ये कैसे आया आपका, है आठ दूनी सोलह, ठीक है, एट का गुणा होगा तब, ठीक, तो टोटल मिला के ये, और बराबर में कितना आ गया तीन सौ सत्तर। ठीक है, अब देखिएगा इसको हमें हल करना है, यानी कि twenty one x plus sixteen x total मिला के हो जाएगा आपका, ऊपर का दोनों मिलाकर हो जाएगा थर्टी सेवन एक्स। ठीक है, तो thirty seven x equal to fifty six into thirty seven zero यानी कि तीन सौ सत्तर। चलिए इसको भी मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। तो x twenty one x plus sixteen x equal to thirty seven x, और ये फिफ्टी सिक्स वाला बगल में आपके इंटू में चला जाएगा। चलिए इसको लिखता हूँ मैं आपको। अगर नहीं समझ में आएगा तो आप मुझे बताइएगा, फिर मैं इस तरीके के क्वेश्चन नहीं बनाऊंगा, और या तो फिर मैं आपको पेपर में लिख कर समझाते हुए तब बनाऊंगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा thirty seven x equal to fifty six into three seven zero. अब देखिएगा जब हम x को x बराबर लिखेंगे, x equal to, तब क्या हो जाएगा fifty six into three seventy upon thirty seven. ठीक है, तो थर्टी सेवन से आपका क्या कट जाएगा, ये कट जाएगा टेन टाइम्स, तो आंसर x equal to क्या आ जाएगा फिफ्टी सिक्स इंटू टेन। तो देखिए इक्वल टू आंसर क्या आ गया फाइव सिक्स जीरो, यानी कि फाइव हंड्रेड सिक्सटी आंसर आ गया। और ये रहा देखिए डी नंबर पे फाइव हंड्रेड सिक्सटी आपका आंसर आ रहा है। ठीक है, तो x equal to five sixty. देखिए स्टेप बाय स्टेप आप जैसे मैंने लगाया वैसे लगाइएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। यदि फिर भी नहीं आता तो मुझे बताइएगा, तो फिर कमेंट लेकिन जरूर करिएगा कि नहीं सर मैथ नहीं समझ में आया, तो फिर मैं आपको दोबारा से पेपर पे लिख के वैसे समझाया करूँगा, फिर मैं ऐसे क्वेश्चन नहीं बनाऊँगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपका आंसर आ गया फाइव सिक्सटी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन सिक्स ट्वेंटी। भारतीय संविधान में सन्निहित मूल अधिकारों की अवधारणा किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कॉमनवेल्थ गेम 2018 में देश के लिए यानी कि भारत देश के लिए पहला गोल्ड पदक किसने जीता था? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका ए नंबर, मीराबाई चानू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंध है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका डी नंबर, केंद्र तथा राज्यों के वित्तीय संबंध से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, 21वें राष्ट्रमंडल खेलों में कुश्ती में कुल कितने स्वर्ण मिले? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका पांच स्वर्ण, यानी कि डी नंबर, पांच स्वर्ण मिले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप चीज को थोड़ा समझिएगा, पांच स्वर्ण, तीन रजत और चार कांस्य, यानी कि कुल मिलाकर कुश्ती में भारत को बारह पदक मिले, जिसमें से पांच स्वर्ण हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर दो हजार रुपये निवेश किए गए। चक्रवृद्धि ब्याज की गणना प्रति छह माह पर की गई। एक वर्ष के अंत में कुल धन कितना होगा? तो दोस्तों इसका आपको आंसर बताना है। देखिए मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बता देता हूँ, पहले तो मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ। A equal to P one plus R upon hundred की पावर एन, ठीक है, ये होता है फॉर्मूला। तो यहाँ पे ए आपको निकालना है, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज आपको निकालना है। P, P equal to two thousand, ठीक है, R equal to ten percent, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या दे रखा हुआ है, यहाँ पे हमारा क्वेश्चन में दे रखा है कि दस प्रतिशत वार्षिक, यानी कि वर्ष में दस प्रतिशत, लेकिन प्रश्न में दे रखा है कि यदि ब्याज जो है आपका छमाही लग रहा हो, तो छमाही मतलब छः महीने के हिसाब से, तो एक साल में छमाही कितनी होगी, दो, ठीक। तो इसलिए आपकी जो वार्षिक दर हो गई वो हो गई, भाई ये तो वार्षिक है दर, तो मगर हमें छमाही लगानी है, यानी कि छः महीने में लगानी है, इसलिए दस बटे दो, ठीक, यानी कि पाँच प्रतिशत, यानी कि आर जो हो गया वो आ गया हो गया आपका पाँच प्रतिशत, ठीक। एन, एन मतलब होता है समय, समय कितना हो गया, समय दे रखा है इसमें वर्ष, एक वर्ष में निकालना है, लेकिन छमाही कितनी हुई, छः छः महीने कितने हुए, दो, तो इसलिए समय हो गया आपका एन इक्वल टू टू, ठीक। अब आप यहाँ पर जब इस फॉर्मूले में इसको अप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए मैं जल्दी से आपको लिख के बता देता हूँ, पूरा सवाल नहीं लगाऊंगा लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, ठीक। देखिएगा P equal to two thousand, ठीक, N equal to two and R equal to five percent, ठीक। अब आप इसको उस फॉर्मूले पे पूरा अप्लाई करिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। और जब आप इसको हल करेंगे तो आपका आंसर पूरा आ जाएगा दो हज़ार दो सौ पाँच रुपये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो दोस्तों इसका आंसर है आपका बिहार, यहाँ पर ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? तो दोस्तों वीणा सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा सांसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो इसका आंसर है आपका अमृतसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 28, एक कक्षा में 22 विद्यार्थियों की औसत आयु 21 वर्ष है। शिक्षक की आयु सम्मिलित करने पर औसत आयु में एक वर्ष की वृद्धि हो जाती है, बताइए शिक्षक की आयु क्या है? ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पे फिर से एक बार पॉज कर लें और उसके बाद आप इस आंसर को हल करने की कोशिश करें, ठीक। और अब मैं आपको आंसर बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे बताया गया कि एक शिक्षक एक कक्षा में 22 शिक्षार्थी हैं, यानी कि 22 विद्यार्थी हैं और उनकी औसत आयु है 21 वर्ष। ठीक है, तो हम इनकी जो 22 विद्यार्थी इनकी आयु निकालते हैं सबसे पहले। ठीक, तो इनकी आयु निकलेगी 22 गुणे 21 बराबर आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 462। ठीक, अब देखिएगा अब क्या हुआ, जो टोटल विद्यार्थी 22 थे उसमें एक शिक्षक बढ़ गए, यानी कि अब टोटल संख्या क्या हो गई, हो गई 23। ठीक, गुणे का निशान। और अब देखिएगा उनकी औसत आयु थी 21, लेकिन अब क्या हुआ, जैसे ही शिक्षक जो इसमें सम्मिलित हुए तो और औसत आयु में एक वर्ष की वृद्धि हो गई, यानी कि अब वो हो गई 22। ठीक, तो अब देखिए जो कुल मिलाकर आयु निकली वो कितनी निकली, 506। बस अब क्या करिए, अब 506 में जब आप चार सौ बासठ को घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा आपका 44। बस यही है आपका आंसर। ठीक है, समझे कि नहीं समझे आप? नहीं समझे तो आप फिर से इस वीडियो को रिवाइंड करिएगा और फिर से समझिएगा। ठीक, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो आंसर आ गया आपका 44, 506 में जब आप चार सौ बासठ को घटाएंगे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका आंसर है आपका 44 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 29 नंबर, इंसुलिन का उत्पादन किया जाता है। ठीक, तो इसमें आपको बताना है कि इसका आंसर क्या है। ठीक, तो इसका आंसर है आपका answer number C, islets of Langerhans द्वारा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 30, भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता का प्रेरणा किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका चार्ल्स मेटकाफ। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मैथ के क्वेश्चंस में यदि प्रॉब्लम हो तो दोस्तों प्लीज़ नीचे ज़रूर आप बताइएगा, नहीं सर समझ में आ गया, या सर नहीं आप थोड़ा और डिटेल बताइए, तो देखते हैं फिर कैसे हम इसको हल कर पाते हैं। ठीक है, तो दोस्तों बेस्ट ऑफ लक, आप अपनी पढ़ाई बहुत अच्छी तरीके से करिए। यदि कहीं मुझसे कोई गलती हो तो आप उसको मुझे ज़रूर पॉइंट आउट कीजिए, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपके लिए बहुत अच्छे क्वेश्चंस लेकर आऊँ। दोस्तों इन क्वेश्चंस को बनाने में मुझे बहुत समय लगता है क्योंकि मैं इतना परफेक्ट नहीं हूँ कि टाइपिंग बहुत अच्छी तरह कर सकूँ, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप अपनी पढ़ाई में बस लगे रहिए, GK GS की टेंशन छोड़ दीजिए, मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ आपके लिए। तो दोस्तों बेस्ट ऑफ लक और बस अपनी पढ़ाई को यूँ ही जारी रखिए। ठीक है दोस्तों, कमेंट जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा।